तो गाइस इस वीडियो में हम ईएनटी के एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ आए हैं, जिसका नाम है tuning fork test. इसका मतलब ये होता है कि tuning fork से हम कान का टेस्ट करेंगे कि पेशेंट को सुनाई दे रहा है कि नहीं दे रहा है, या क्या प्रॉब्लम है, या क्या हियरिंग लॉस हुई है, कौन सी हियरिंग लॉस पेशेंट को हुई है। तो tuning fork के थ्रू हम पता कर सकते हैं। ये कंपेरेटिव टेस्ट होता है, इसको हम कंपेयर कर सकते हैं, ओके। ये इसको इसलिए इसको बोलता है कंपेरेटिव टेस्ट। देखिए tuning fork test में हमें सबसे पहले इंपॉर्टेंट ये है कि हमें डिसाइड करना है कौन सा tuning fork use होगा टेस्ट के लिए, ईयर टेस्ट के लिए। इसमें जो मोस्ट कॉमन tuning fork होता है वो होता है 512 हर्ट्ज़ का tuning fork, ये ज़्यादा यूज़ होता है ईयर टेस्ट के लिए। जो tuning fork use नहीं होता है वो है 120 हर्ट्ज़ का tuning fork, ये नॉर्मली यूज़ नहीं होता है क्योंकि इसका जो फ्रीक्वेंसी होता है वो बोन कंडक्शन की फ्रीक्वेंसी से मैच करता है, तो उस टाइम हमें फॉल्स टेस्टिंग देखने मिलेगा। तो ये टेस्ट हमें हम यूज़ नहीं करते। ये टेस्ट हम कब यूज़ करते हैं? मेनली न्यूरोलॉजिकल हियरिंग का प्रॉब्लम होता है या न्यूरोपैथी का प्रॉब्लम होता है, ओके। तो उस दौरान हम ये tuning fork use करते हैं। नॉर्मली जो हम tuning fork use करते हैं वो होता है 512 हर्ट्ज़ का। देखिए सबसे पहले इस वीडियो में हम टेस्ट जो करेंगे tuning fork का वो होगा Rinne test. तो उससे पहले हम आपको बेसिक पॉइंट बताने वाले हैं जो है एयर कंडक्शन और बोनी कंडक्शन, ओके। देखिए ये एयर कंडक्शन का पार्ट है, ये बोन कंडक्शन का पार्ट है, ओके। तो हम पहले एयर कंडक्शन के बारे में समझते हैं क्या होता है। देखिए जब हम tuning fork को यहाँ रखते हैं तो जब ये tuning fork से जो साउंड आती है वो एयर के थ्रू जा रही है, ओके। तो एयर के थ्रू वो पिना के थ्रू जाएगी एक्सटर्नल ऑडिटरी कैनाल, ओके। फिर टिम्पैनिक मेम्ब्रेन से मिडल ईयर में जाएगी और मिडल ईयर से इंटरनल ईयर में जाएगी, ओके। तो यहाँ से जा रही है। गाइज ये याद रखिएगा कि जो मिडल ईयर होता है उसमें एम्पलीफिकेशन होता है साउंड का, ओके। तो एयर कंडक्शन में साउंड का जो एम्पलीफिकेशन होगा वो twenty two raise to one होगा, ये याद रखिएगा, ओके। अब बोन कंडक्शन में देखते हैं कि इसलिए इसको नाम रखा है बोन कंडक्शन क्योंकि हमने जो tuning fork का फुट रखा है वो बोन पर रखा है, मेस्टॉइड के बोन पर, ओके। तो इसीलिए इसको बोन कंडक्शन बोलते हैं और इसमें साउंड डायरेक्टली इंटरनल ईयर में जाती है, ये मिडल ईयर को बाईपास करती है, तो इसमें एम्पलीफिकेशन ऑफ साउंड नहीं होता है, ये याद रखिएगा। आइए कुछ हियरिंग लॉस के बारे में डिस्कस करते हैं। इसमें आता है सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस और कंडक्टिव हियरिंग लॉस, ओके। देखिए सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस का मतलब क्या होता है? देखिए सेंसरी मतलब जो कॉक्लिया होता है जो सुनने में हेल्प करता है उसका, और न्यूरल, ओके, न्यूरल मतलब कि जो नर्व्स होते हैं, कॉक्लियर नर्व्स होते हैं, वो जो मतलब जो कॉक्लिया और उसके जो नर्व्स होते हैं वो सब डैमेज हो जाते हैं, ओके। आप देख सकते हैं इस पार्ट में, ओके, जो कॉक्लिया है या जो नर्व्स हैं जो लेके जाती है साउंड को, तो वो डैमेज हो चुके हैं, ओके। और जबकि कंडक्टिव हियरिंग लॉस में जो प्रॉब्लम कहाँ आती है, वो प्रॉब्लम आती है एक्सटर्नल ऑडिटरी कैनाल में, ओके, और मिडल ईयर में, ओके। तो अगर आपको प्रॉब्लम दिखी एक्सटर्नल ऑडिटरी कैनाल और मिडल ईयर में, तो ये आप समझ जाइए कि ये कंडक्टिव हियरिंग लॉस है, ओके। गाइस इसमें एक और चीज़ इंपॉर्टेंट है कि आप देख सकते हैं कि अगर हम बोले कि सबसे ज़्यादा साउंड किस में सुनाई देगा, सेंसरी न्यूरल, न्यूरल हियरिंग लॉस में या कंडक्टिव हियरिंग लॉस में, आपका आंसर क्या होगा? देखिए गाइस क्या होता है कि सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस में ओके जब साउंड आता है, अगर हम एयर कंडक्शन के थ्रू बोले साउंड ओके तो एयर कंडक्शन के थ्रू साउंड आके यहाँ से जाता हुआ एक्सटर्नल ऑडिटरी कैनाल और मिडल ईयर तक तो पहुँचता है ना तो मिडल ईयर में तो ऑफकोर्स एम्पलीफिकेशन होगा साउंड का तो इसमें साउंड थोड़ा सुनाई देगा ओके वहीं अगर बोनी कंडक्शन में बोले जो सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस होता है तो वो साउंड कहाँ फेंकता है? डायरेक्ट इंटरनल ईयर में, और इंटरनल ईयर डैमेज है तो यहाँ साउंड सुनाई नहीं देगा। तो एयर कंडक्शन में ज़्यादा साउंड सुनाई देगा देन बोन कंडक्शन ओके ये सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस का हो गया। वहीं कंडक्टिव हियरिंग लॉस का बोले तो इसमें अगर बोन कंडक्शन के बारे में बोले तो बोन कंडक्शन का साउंड डायरेक्टली इंटरनल ईयर में आता है, इस सबको बाईपास कर रहा है तो बोन कंडक्शन का साउंड ज़्यादा सुनाई देगा as compare to air conduction because air conduction में क्या होता है साउंड ऐसे जाती है तो यही प्रॉब्लम है तो साउंड वहाँ तक पहुँच ही नहीं पाएगी ओके तो इस तरीके से पता चलता है। देखिए Rinne टेस्ट में क्या होता है, इसमें दो चीज़ इंपॉर्टेंट है समझने वाली। पहला होता है बोन कंडक्शन, दूसरा होता है एयर कंडक्शन ओके तो बोन कंडक्शन में क्या होता है, जो tuning fork का जो फुट होता है उसको हम मेस्टॉइड पर रखेंगे, बोन है वो ऑफ कोर्स, तो इसलिए हम बोनी कंडक्शन बोले हैं। तो बोन के थ्रू साउंड इंटरनल ईयर में जाएगा ओके वो बाईपास करेगा मिडल ईयर एक्सटर्नल ईयर को ओके और जो एयर कंडक्शन में होता है वो साउंड जाएगा through external ear middle ear और उसके बाद इंटरनल ईयर में ओके तो ये इंपॉर्टेंट है। तो ये जो एयर कंडक्शन होता है इसका प्लस पॉइंट क्या होता है कि जब साउंड जाता है एक्सटर्नल ईयर मिडल ईयर में, तो मिडल ईयर में जो ऑसिकल्स होते हैं वो एम्पलीफाई करते हैं साउंड को twenty two raise to one में ओके तो वो एक इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है, ठीक है। तो एयर कंडक्शन में हमेशा साउंड ज़्यादा रहती है ओके then bone conduction में, क्योंकि एयर कंडक्शन में जब साउंड जाती है मिडल ईयर में तो वहाँ ऑसिकल्स साउंड को एम्पलीफाई करते हैं। वहीं बोन कंडक्शन में क्या होता है, साउंड डायरेक्टली इंटरनल ईयर में गया है, वो जो एक्सटर्नल ईयर या मिडल ईयर है उसको बाईपास करते हुए गया है, तो साउंड का एम्पलीफिकेशन इसमें नहीं होगा ओके तो ये इंपॉर्टेंट है समझने वाली। अब देखते हैं Rinne's पॉजिटिव हमें कब देखने मिलता है। देखिए Rinne's पॉजिटिव दो केस में मिलता है, नॉर्मल कंडीशन में और सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस में ओके नॉर्मल कंडीशन में आप देख सकते हैं कि जब साउंड यहाँ से गया तो ऑफकोर्स जो मिडल ईयर है ओके तो वहाँ साउंड एम्पलीफिकेशन होगा और पेशेंट को ज़्यादा साउंड सुनाई देगा। वहीं बोनी कंडक्शन में एम्पलीफिकेशन नहीं हुआ है, साउंड डायरेक्टली इंटरनल ईयर में पहुँचा है तो तो एम्पलीफिकेशन हुआ नहीं है, तो साउंड सुनाई देगा बट उतना नहीं सुनाई देगा जितना एयर कंडक्शन में सुनाई देगा। तो ये नॉर्मल कंडीशन हो गया। अब बात करते हैं सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस में, जिसमें इंटरनल ईयर और जो नर्व्स होते हैं वो डैमेज हो चुके हैं। तो बोनी कंडक्शन में क्या होता है कि जो साउंड डायरेक्टली इंटरनल ईयर में जाता है और सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस में क्या होता है, वहीं डैमेज हो चुका है। तो अगर इंटरनल ईयर में डायरेक्टली डैमेज हो चुका है ओके तो साउंड वहाँ तक पहुँच ही नहीं पाएगा, मतलब फिफ्टी परसेंट डैमेज हो चुका है वहाँ सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस, अगर हम एग्जाम्पल लें ओके तो उस कंडीशन में साउंड हमें कम सुनाई देगा सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस में। तो मतलब कि सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस में बोन कंडक्शन कम रहेगा। और एयर कंडक्शन का प्लस पॉइंट क्या रहता है कि जब साउंड जाएगा एक्सटर्नल ईयर मिडल ईयर में ओके तो मिडल ईयर में एम्पलीफिकेशन होगा बट इंटरनल ईयर में प्रॉब्लम है ना सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस में। तो अगर हम मान के चले कि 22 टू रेस टू वन इसका जो एम्पलीफिकेशन कैपेबिलिटी है मिडल ईयर की, वो 50 परसेंट कम हो गई तो 11 रेस टू वन तो हुआ एटलीस्ट तो एयर कंडक्शन इसमें ज़्यादा रहा as compare to bone conduction okay तो ये याद रखिएगा। वहीं अगर कंडक्टिव हियरिंग लॉस में हम समझें तो कंडक्टिव हियरिंग लॉस का मतलब जैसे मैंने बताया था कि प्रॉब्लम कहाँ है एक्सटर्नल ईयर और मिडल ईयर में प्रॉब्लम है ओके तो उसमें बोनी कंडक्शन ज़्यादा रहेगा। क्यों? क्योंकि देखिए प्रॉब्लम कहाँ है एक्सटर्नल ईयर मिडल ईयर में, और बोनी कंडक्शन में साउंड कैसे जाता है? डायरेक्टली इंटरनल ईयर में ओके तो ये बाईपास करता है मिडल ईयर और एक्सटर्नल ईयर को तो बोनी कंडक्शन में साउंड ज़्यादा सुनाई देगा। वहीं जो एयर कंडक्शन में प्रॉब्लम है एक्सटर्नल ईयर और मिडल ईयर में ओके और साउंड एयर कंडक्शन का उसी के थ्रू जाता है तो ऑफकोर्स साउंड प्रॉपर सुनाई नहीं देगा ओके तो रिनीज नेगेटिव देखने मिलता है कंडक्टिव हियरिंग लॉस में। चलो एक केस लेते हैं जिसमें सेवियर न्यूरल हियरिंग लॉस है मतलब कि एक कान डेड है, मान लीजिए एक कान डेड है ओके तो जब हमने बोनी कंडक्शन के थ्रू साउंड पहुंचाने की कोशिश की तो मान लीजिए ये कान उसका डेड था तो इसको ये कान से बिल्कुल सुनाई नहीं देगा। बट जो बोनी कंडक्शन के साउंड होंगे, वो दूसरे कान के तक पहुंचेंगे ओके दूसरे कान तक पहुंचेंगे तो उसको वहाँ सुनाई देगा, समझ रहे हैं? ये कान में सुनाई नहीं दिया उसको बोनी कंडक्शन के थ्रू मतलब इस तरीके से हम बोनी कंडक्शन किए तो ये कान में नहीं सुनाई दिया। ये साउंड दूसरे कान तक पहुँचा है मतलब कि उसको सुनाई तो दिया बोनी कंडक्शन ओके तो bony conduction is more than air conduction okay तो bony conduction is more than air conduction इसका मतलब होता है रिनीज नेगेटिव हो गया ओके रिनीज नेगेटिव हो गया मतलब कि उसको ये कान से बोन कंडक्शन नहीं सुनाई दे रहा है, वो कान से सुनाई दे रहा है, क्योंकि साउंड पहुँच जाती है ना बोन के थ्रू वो कान तक ओके तो इसको हो गया रिनीज नेगेटिव बट इसको कौन सा रिनीज नेगेटिव होगा? इसको होगा फॉल्स रिनीज नेगेटिव मतलब कि फॉल्स इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि टेस्ट हम ये कान का कर रहे हैं, उसको सुनाई दे रहा है वो उस कान से तो मतलब ये फॉल्स नेगेटिव रिनीज टेस्ट हुआ है, ये याद रखिएगा ओके तो इस कंडीशन में जो फॉल्स नेगेटिव रिनीज होता है, उसमें bone conduction is greater than air conduction रहता है, ये याद रखिएगा ओके देखिए, यहाँ तीन ट्यूनिंग फॉक है ओके 256 हर्ट्स का 512 हर्ट्स का 1024 हर्ट्स का ओके तो इसमें हमने देखा ओके तो ये जो 256 हर्ट्स का ट्यूनिंग फॉक है, ये नेगेटिव आया और बाकी ये दोनों पॉजिटिव आया। तो इसका मतलब ये होता है कि 20 टू 30 डेसिबल का जो हियरिंग लॉस है, वो हो चुका है ओके तो 256 हर्ट्स पहले नेगेटिव हुआ है ओके तो हियरिंग लॉस हुआ है 220 टू 30 डेसिबल का। मतलब कि इससे ये पता चलता है कि ये मोस्ट सेंसिटिव ट्यूनिंग फॉक है ओके तो मोस्ट सेंसिटिव ट्यूनिंग फॉक होने के लिए रिक्वायरमेंट ये है कि सबसे पहले इसका जो लॉस होना चाहिए हियरिंग लॉस वो 20 टू 30 डेसिबल्स का होना चाहिए मिनिमम ओके तो उस दौरान ये जो 256 हर्ट्स का ट्यूनिंग फॉक है वो नेगेटिव हो जाएगा ओके दूसरे वाले फ़ेज़ में देखते हैं कि इसमें जो 256 हर्ट्स तो हुआ ही नेगेटिव 512 हर्ट्स भी नेगेटिव हो चुका है। तो 512 हर्ट्स को नेगेटिव होने के लिए कंडक्टिव हियरिंग लॉस कितना होना चाहिए? 30 टू 45 डेसिबल्स का। वहीं जो 1024 हर्ट्स का जो ट्यूनिंग फॉक है उसको नेगेटिव होने के लिए कितना हियरिंग लॉस चाहिए? मोर देन 45 डेसिबल्स का ओके तो इस तरीके से बताया है कि कौन कौन से ट्यूनिंग फॉक पहले नेगेटिव होंगे और कितना हियरिंग लॉस चाहिए उस ट्यूनिंग फॉक को नेगेटिव होने के लिए। तो इसमें हमने एक चीज़ इंपॉर्टेंट पता की है कि मोस्ट सेंसिटिव ट्यूनिंग फॉक कौन सा हो गया? 256 हर्ट्स का ट्यूनिंग फॉक ओके ये पहले नेगेटिव हुआ है ओके और इसमें जो हियरिंग लॉस मिनिमम कितना चाहिए? 20 टू 30 डेसिबल का।
तो इसीलिए मैंने गाइस बताया था ये कंपेरेटिव टेस्ट है, जिसको हम कंपेयर कर सकते हैं। जो जितने भी tuning fork के टेस्ट होते हैं वो कंपेरेटिव टेस्ट होते हैं।